नमस्कार, मैं हूं नीरज मेहरा और आप देख रहे हैं A1TV का खास कार्यक्रम मुद्दा है गरम। मुद्दा गरम बात करेंगे हम भारत और चाइना के बीच बढ़ते तनाव के बीच जिस तरह से लद्दाख सीमा पर गलवान घाटी पर सेनाओं के वापस लौटने की प्रक्रिया के दौरान हिंसक झड़प में एक भारतीय सेना का अधिकारी और दो जवान शहीद हुए हैं। उसके बाद से कहा यह जा रहा है कि चीन एक बार फिर से उन्नीस सौ बासठ का इतिहास दोहरा रहा है, क्योंकि वो उसका धोखा करने की फितरत रही है और जिस तरह से पहले भी उन्होंने गलवान घाटी में ही ये जो उन्नीस सौ बासठ का जो युद्ध था वो लड़ा गया था, कहीं ना कहीं इसको लेकर तनाव बढ़ रहा है। और इन्हीं तमाम बातों पर चर्चा के लिए मेरे साथ जुड़ रहे हैं हमारे चैनल हेड अनिल लोढ़ा जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है। हमारे वरिष्ठ सहयोगी हैं संयोग जैन, संयोग जी आपका बहुत बहुत स्वागत है। सर, कहा यह जा रहा है कि चीन एक बार फिर से वर्ष उन्नीस सौ बासठ का इतिहास दोहराने जा रहा है, क्योंकि तनाव के बीच जिस तरह से दो दिन पूर्व सैन्य अधिकारियों के बीच बातचीत हुई, चर्चा हुई और उसके बाद सेनाएं पीछे हट रही थी, उसके बाद जिस तरह हिंसक घटना होती है और एक भारतीय सेना का अधिकारी और दो जवान शहीद होते हैं, वाकई में चिंता का विषय है। क्या वाकई में अब भारत को सावचेत हो जाना चाहिए और सतर्क रहना चाहिए, क्योंकि चाइना कभी भी धोखा कर सकता है?
चाइना भारत का मित्र देश नहीं है। सन बासठ में जो युद्ध हुआ उसके बाद भी अपवाद स्वरूप कुछ मौके छोड़ दिए जाएं जिन पे एक मुंह देखी प्रीत दिखाना होता है, वो अलग बात है। हमारे प्रधानमंत्री चले जाएं, उनके राष्ट्रपति आ जाएं, ये सब आना जाना चलता रहता है। लेकिन न तो भारतीयों के मन में चीन के प्रति कोई मित्रता का भाव है और न चीन के मन में भारत के प्रति कोई मित्रता का भाव है। और चीन जिस तरह पाकिस्तान की पीठ पर खड़ा है, उसकी पीठ थपथपाता है, चीन से पाकिस्तान तक सड़क बना रहा है कश्मीर के ऊपर से, और जो उसका स्टैंड है पाक अधिकृत कश्मीर को लेकर, और भारत को वो मौके बमौके घेरने की कोशिश करता है। सुरक्षा परिषद में जब भी कोई पाकिस्तान के मामले आते हैं भारत पाकिस्तान के, तो वो जिस तरह वीटो का इस्तेमाल करता है। हम चीन को कभी भी अपना मित्र देश नहीं मान सकते, नहीं मान सकते, नहीं मान सकते।
जी
अब डिप्लोमेसी में कई बार दुश्मन को भी गले लगाकर चलना पड़ता है, और डिप्लोमेसी कहती है दुश्मन के गले लग के कहो कि तेरे से सगा कोई नहीं है, वो भरोसा करे नहीं करे पर दिलाने की कोशिश करो कि हम तो तेरे को सगा मानते हैं, वो अलग बात है।
जी जी,
ये जो घटना हुई है गलवान घाटी में, इससे पहले सिक्किम में और अरुणाचल में कई बार तनाव हुआ है।
जी।
अरुणाचल के कुछ इलाकों को वो अपना दावा करता रहा है, सिक्किम में तनाव पैदा करता रहा, गलवान घाटी में, लद्दाख में वो आक्रामक होने की कई बार कोशिश कर चुका। हमने सैन्य कमांडरों की वार्ता हुई, सब कुछ हुई। क्या चीन से भारत को युद्ध का खतरा है? ये यक्ष प्रश्न हर भारतीय के दिल में कौंध रहा है इस समय।
जी बिल्कुल।
हमने अपने चैनल पर आज के दस दिन पहले, आज के दस दिन पहले अपने चैनल में ये बताया था, कोशिश की थी समझाने की कि नेपाल को चीन उकसा रहा है नया नक्शा पेश करके भारत के साथ सीमा विवाद खड़ा करने के लिए।
जी। जी।
नेपाल के साथ पाकिस्तान के आतंकवाद को पाक अधिकृत कश्मीर के मामले में चीन पाकिस्तान के साथ खड़ा रहेगा, पीठ थपथपाएगा, कभी आतंकवाद को कंडेम नहीं करेगा।
जी।
और खुद चीन भी लद्दाख में, सिक्किम में, अरुणाचल प्रदेश में भारत के साथ अपनी सीमा के विवाद को खड़ा करता रहेगा। इस तरह चारों तरफ से उसको घेरने की कोशिश करेगा।
जी।
तो संकेत हमने यही दिया था कि चीन के साथ भारत के रिश्ते और बिगड़ सकते हैं। वो दो हफ्ते होते होते सामने आ गई चीजें।
बिगड़े।
और ये बहुत बड़ी बात है कि हमारा एक कर्नल स्तर का अधिकारी मारा जाए, दो सैनिक मारे जाएं, बिहार रेजिमेंट के दो सैनिक, पंजाब रेजिमेंट का कर्नल स्तर का अधिकारी। और जैसी सूचना आ रही है कि पत्थर से मारा, नुकीले पत्थर भर के लाए थे, कांटों के तार भर के लाए, गोली नहीं चली और मर गए लोग।
जी।
मैं यह कहना चाहता हूं कि चीन के सूत्र भी कह रहे हैं कि हमारे पांच सैनिक मारे गए।
जी।
और चीन में एक अखबार है ग्लोबल टाइम्स, जिसे वहाँ की पार्टी, एकमात्र पॉलिटिकल पार्टी, कम्युनिस्ट पार्टी का माउथ पीस माना जाता है, पिछलग्गू माना जाता है, उसके एक रिपोर्टर ने ट्वीट किया है कि पांच चीनी मारे गए और ग्यारह चीनी सैनिक घायल हुए हैं।
जी। जी।
ये चीन का प्रोपोगंडा भी हो सकता है।
जी।
चीन बातों को छुपाने में और बातों को झूठ मूठ में प्रचारित करने में बहुत माहिर देश है।
जी।
और वो एक बंद देश है, बंद कोठरी की तरह का देश है। माओ त्से तुंग के जमाने से, जब से वहां लाल क्रांति हुई, तब से चीन में न तो धर्म नाम की चीज रह गई, न लाइफ की वैल्यूज रह गई और न ही वहां पर डेमोक्रेसी रह गई।
जी। जी।
तो इसलिए चीन एक बंद गुफा जैसा देश है, वहां से वही सूचनाएं बाहर आती है जो चीन की सरकार या कम्युनिस्ट पार्टी चाहती है, जी।
जो सरकार चाहती है।
और वहां की सरकार को कोई आंख नहीं दिखा सकता, उनके देश में चैलेंज नहीं कर सकता। उसने कह दिया कि ये वायरस पैदा ऐसे हुआ तो वैसे माने दुनिया, नहीं हुआ तो नहीं माने दुनिया, जो कहता है जो वो कर कहता है। इसलिए उसके यहाँ झूठ का, छल छद्म का, विश्वासघात का बड़ा पुराना इतिहास भी है और भविष्य में ऐसा नहीं करेगा, इसकी किसी के पास गारंटी नहीं है।
जी। जी।
हमें सतर्क भी रहना है, सावधान भी रहना है, चौकन्ना भी रहना है और दुनिया के देशों को अपनी पीठ के पीछे खड़ा रखने की कोशिश करनी है ताकि अगर चीन आक्रामक होकर युद्ध तक आ जाए तो हमारा साथ कौन कौन देगा, इसका मूल्यांकन भी कर लेना चाहिए।
जी। बिल्कुल सही कहा आपने, कहीं के मूल्यांकन की आवश्यकता है। संयुक्त भाई, ये सबसे बड़ी बात है कि चीन से यदि मुकाबला होता है तो क्या भारतीय सैनिक चीन के सैनिकों के मुकाबले टिक पाएंगे? क्योंकि जिस तरह का उनका नेचर है, जिस तरह के उनका खान पान है, काफ़ी क्यूरल है, आपको लगता है बहुत ज़रूरत पड़ेगी यहाँ पर मनोबल बढ़ाने की?
देखिए नीरज जी, मैं जहाँ तक आपने सवाल किया कि सैनिकों का सवाल है, मैं इस बात सिर्फ सैनिकों तक सीमित नहीं रखता, मैं बात करता हूँ कि जिस जिस हिसाब से जो पूरे चाइनीज कल्चर है, हिंदुस्तान का कल्चर, चाइनीज कल्चर बिल्कुल
जी जी।
चीनी चीनी समाज है,
अपोजिट है।
जी।
चीनी समाज है, जो उनकी सोसाइटी है, वो पूरी सोसाइटी पूरी तरह से हिंसक है।
जी।
आप देखिए उनका खान पान जो चाइना में खाया जाता है, मैं समझता हूँ सर भी बैठे हुए हैं, इन्होंने भी पूरे वर्ल्ड में ट्रेवल किया है, आपने भी कई जगह को जाना होगा कि ऐसा खान पान विश्व में कहीं दूसरी जगह पर है ही नहीं। बिल्ली वो खाते हैं, कुत्ते को वो खाते हैं, जानवर ऐसा कोई नहीं जो बंदर वो खाते हैं, घोड़े तो घोड़े तक को वो खाते हैं।
बंदर, चमगादड़
तो आप सोच लीजिए कि जो आज खाते जो खाते हैं उनको वो जो जिस तरीके से उसको ज़बा करते हैं, उसको जिस तरीके से मारते हैं, वो इस तरीके का हीनियस, इस तरीके का हिंसक वो रवैया अपनाते हैं, जिससे आप समझ सकते हैं कि वो एक आदमी को मारे, एक जानवर को मारे।
जी जी।
जीव को अगर आप हत्या कर रहे हैं और इस नृशंस तरीके से हत्या कर रहे हैं तो पता
जी जी।
खाने के लिए, खाने के लिए वो भी।
चलता है खाने के लिए, मतलब आप एक उनका शौक है, मतलब एक तो होता है कि आप अपनी नेसेसिटी है, आपकी नेसेसिटी, आपके पास कोई दूसरा चारा नहीं है तो जीवन को जीने के लिए आपको मारना ही पड़ेगा, पर आपको शौक है, आपको मारने का शौक है, आप सांप खा जाते हैं, सांप को जिंदा उसको काट के उसका खून पी जाते हैं, और आप कुत्ते को मारते हैं, इस तरीके से मारते हैं, सिर पे बल्ले मारते हैं, बिल्लियों को मार देते हैं, जिसको अंदर बिल्ली का तो एक बड़ा बहुत बड़ा महत्व इस्लाम के अंदर कहा गया है और कोई दूसरे धर्मों में कहा गया है कि उसे सीधे देवी का एक मैसेंजर माना गया है।
जी।
तो एक उसकी हालांकि एक इमोशनल वैल्यू बताने की मैं कोशिश कर रहा था, पर इन जानवरों को कोई और विश्व में नहीं खाया जाता है। आप देखिएगा अफ्रीकन कंट्रीज तक के अंदर इन जानवरों को नहीं खाया जाता है। तो आप समझ लीजिए कि उनका माइंडसेट किस तरीके का, एक हठधर्मिता रखने वाले लोग हैं, अपनी बात पर एडामेंट होने वाले लोग हैं, अगर कहेंगे तो उसी पर अड़े रहेंगे, चाहे से उसके लिए उनके कितने भी बड़े कित, कितना बड़ा नुकसान उनको झेलना पड़ जाए।
जी।
तो आप इतिहास उठा करके देख सकते हैं कि जैसा भी सर ने फरमाया, अनिल अरोड़ा साहब ने, कि इनके ऊपर भरोसा नहीं किया जा सकता है, चाहे से इनकी फितरत हो, चाहे से इनका काम करने का तरीका हो, इनके ऊपर किसी भी तरीके से भरोसा नहीं किया जा सकता।
बिल्कुल। अनिल जी, क्या अगर भारत और चीन के बीच युद्ध होता है तो रशिया की क्या भूमिका हो सकती है? क्योंकि रशिया तो खुद रसातल में है इस समय, आपको लगता है कुछ बहुत बड़ा सहयोग वो भारत को कर सक, कर पाएगा?
देखिए, रशिया को रसातल में मत मानिए आप,
जी,
जी।
वो एक परमाणु शक्ति है और बड़ी शक्ति है वो।
बहुत बड़ी शक्ति है विश्व की पावर।
जी।
रशिया फाइनेंशियली हो सकता है उतना साउंड नहीं रहा हो, <clears throat> बिखर गया, टूट गया,
जी। वो हमारा स्थायी मित्र देश भी है।
परंतु हाँ मित्र मित्र रहा है आज है कि नहीं इसको तो ये परीक्षा ही घड़ी होगी।
जी।
जब चीन से अगर कोई आमना सामना हो गया बाई the way हमारा तो देखना पड़ेगा कि रशिया किस क्या करता है, किस तरफ जाता है, क्योंकि इंदिरा गांधी का ज़माना था, हम प्रो लेफ्ट थे उस ज़माने में, अब हम प्रो राइट हैं, तो इसलिए रशिया को भी सोचना पड़ेगा और हमें भी आ, हमारे लिए भी हमारी जो अंतर्राष्ट्रीय कूटनीति और राजनीति उसकी परीक्षा ही घड़ी होगी।
जी। जी।
मूल बात क्या है, देखिए दुनिया के नक्शे पर अमेरिका एक ताकत है जो कभी हमारे साथ नहीं थी पहले, और अमेरिका पाकिस्तान के साथ थी।
जी। जी।
पैंसठ की वार में, इकहत्तर के वार में जो पैटर्न टैंक थे वो पाकि, पाकिस्तान को अमेरिका से मिले,
अमेरिका ने सप्लाई करे,
जी।
जो जेट विमान थे वो अमेरिका के थे,
कई प्रकार की पनडुब्बियां दी उस टाइम पर।
पनडुब्बियां भी थी, तो अमेरिका उनके साथ था, पाकिस्तान के साथ।
जी।
हमारी मजबूरी थी, हम रशिया के साथ थे। कोल्ड वार का जमाना था, शीत युद्ध का जमाना था, शीत युद्ध खत्म हो गया, रशिया का विघटन जरूर हो गया, लेकिन वो बड़ी परमाणु ताकत है आज भी, और वो अमेरिका ने उसके विघटन में कोई भूमिका निभाई है, सीआईए ने कोई भूमिका निभाई है, इस बात को भूला नहीं है, भूलेगा भी नहीं।
जी। जी। जी।
इसलिए जब चीन के सामने आमना सामना होने की स्थिति आएगी और अमेरिका हमारे साथ खड़ा होगा, पश्चिमी देश फ्रांस, जर्मनी, ग्रेट ब्रिटेन हमारे साथ खड़े होंगे, तब रशिया, मैं समझता हूं कि संयोग जैन अभी रशिया जाके आए कुछ समय पहले, इन्होंने वहां के लोगों की मानसिकता भी देखी होगी, भारत के प्रति हालांकि प्रेम बहुत है उनके लोगों का,
जी जी बिल्कुल, इनसे बात करेंगे।
जी
लेकिन जब उनको रणनीतिक और राजनीतिक फैसला करना होगा तब क्या करेंगे?
सर, मैं अपने चैनल के माध्यम से दर्शकों से निवेदन करना चाहूँगा कि मैं रशिया का जब मेरा दौरा हुआ तो करीब पंद्रह दिन मैंने जो बहुत मॉस्को जो कि वहाँ की राजधानी और सेंट पीटर्सबर्ग जो कि उसकी राजधानी नहीं है पर उसका एक बहुत बड़ा कल्चरल गढ़ है सेंट पीटर्सबर्ग रशिया का,
जी।
जी
वहाँ पर कई लोगों से गुफ्तगू करने का मौका मिला। तो इसको मैं दो भागों में विभाजित करने की कोशिश करता हूँ कि एक तो इमोशनल सेटअप और एक राजनीतिक सेटअप। जो इमोशनल सेटअप है वो आज भी हिंदुस्तान की और रशिया के लोगों का बहुत बड़ा एक दूसरे से जुड़ाव है। जैसे कि बॉलीवुड है, बॉलीवुड के शाहरुख खान, राज कपूर, मिथुन चक्रवर्ती वहाँ के लोग बहुत पसंद करते हैं, हिंदुस्तानी को बहुत एंडोर्स करते हैं। पर आप दूसरी तरफ देखिए एक राजनीतिक महत्व, वहाँ का जो माइंडसेट है वामपंथियों का माइंडसेट है। वहां पर आज से बोरिस बोरिस येल्सिन के बाद से आप देख लीजिए, जब से पुतिन ने वहां पर सत्ता संभाली तब वहां पर वामपंथियों का शासन वहां पर खत्म हुआ। पर आज भी वहां पर कहीं ना कहीं वो बीज दबा हुआ है वामपंथियों का, और यही चाइना का पूरा का पूरा माइंडसेट है। तो कहीं ना कहीं जो दोनों की आइडियोलॉजी है वो मैच करती है।
जी।
आज भी रशिया के अंदर जो सबसे बड़ा टूरिस्ट का फुटफॉल होता है वो चाइना का होता है। दोनों के बीच में ट्रेड भी आपस के अंदर बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है।
जी।
तो आज तक चाइना के बाद में अगर हम हिंदुस्तान की और पाकिस्तान की अगर कभी लड़ाई के जब बादल गहराए, तब रशिया का हिंदुस्तान को साथ देना एक अलग परिप्रेक्ष्य के अंदर माना जाता है।
जी।
पर अगर चाइना के बीच में और हिंदुस्तान के बीच में अगर जंग के हालात बनते हैं और उस परिस्थिति में जैसे सर ने बिल्कुल वजह फरमाया, अगर अमेरिका या पूरा वेस्टर्न हमारे साथ में आकर के खड़ा होता है तो रशिया का माइंडसेट उस वक्त बहुत डिफरेंट हो जाएगा, क्योंकि उनके पॉलिटिकल आंकड़े इस परिस्थिति के अनुसार हिंदुस्तान को मदद करने के लिए बिल्कुल कतई नहीं रहेंगे और बहुत ज़्यादा ट्रेड रशिया और हिंदुस्तान के बीच में नहीं होता है। तो आज के वक्त में जो तिजारत का जो रिलेशनशिप है देशों के बीच में वो बहुत इंपॉर्टेंट माना जाता है।
जी जी।
चाइना बहुत माल सप्लाई करता है रशिया को, रशिया बहुत गैसेस, नेचुरल पावर जो है वो चाइना को सप्लाई करता है। तो आदान प्रदान के दृष्टि से भी इनकी जो व्यापारिक रिलेशन है बहुत इंपॉर्टेंट है।
बिल्कुल संयोग भाई, आपने सीखा व्यापारिक रिलेशन जो है चाइना और कहीं ना कहीं रशिया के बीच बहुत ज़्यादा है।
जी।
मुद्दा सबसे बड़ी बात है कि नेपाल जैसा देश भी भारत को आंख दिखा रहा है। वहाँ बॉर्डर पर फायरिंग हो जाती है, भारतीय नागरिक मर जाते हैं। ऐसा लगता है कि नेपाल भी जो है पूरी तरह से भारत से टकराव के मूड में हो, क्योंकि भारतीय कुछ स्थानों को अपने नक्शे में शामिल करते हैं, वहाँ पे जो संसद है उससे पास कराया जाता है। तो कहीं ना कहीं पाकिस्तान, नेपाल भी जो है भारत से सीधा टकराव की कोशिश कर रहा है।
वो चीन की शह है, बिना चीन की शह के ये नहीं कर सकता नेपाल। नेपाल <clears throat> में तो हमें वीज़ा लेने की ज़रूरत नहीं होती, जा सकते हैं बिना पासपोर्ट भी।
जी जी।
और नेपाल में, नेपाल तो एक तरह से भारत का जो भाई कहते हैं, सगे भाई जैसा रिश्ता दो देशों के बीच वैसा था।
जी।
जब से वहाँ राजशाही समाप्त हुई है, वहाँ के राजा का मर्डर हुआ शाह का नेपाल के, और पूरे परिवार को ख़त्म किया गया, और उसके बाद से वहाँ पर वामपंथ सामने आया है,
जी।
माओवाद।
माओवादी लोग सामने आए हैं, उन्होंने कैप्चर किए पावर, और उनका झुकाव चीन की तरफ है, इसमें कोई दुराई नहीं।
जी जी।
भारत के साथ उन्होंने वैसा सौहार्द बना के नहीं रखा है जैसा राजशाही ने, राजा वीरेंद्र ने रखा हुआ था और दूसरे राजाओं ने रखा हुआ था। वो सब सौहार्द अब खत्म हो गया है और अब विशुद्ध डिप्लोमेटिक बात दो देश जैसे करते हैं वैसी बात होने लगी है, भाइयों जैसी बात नहीं होती अब नेपाल से हमारी।
जी।
और वो बॉर्डर सील कर देगा, आना जाना प्रतिबंधित कर देगा, वो सब उसके पीछे चीन है। ये एक तरह बफर स्टेट थी चीन और भारत के बीच में।
जी।
जी।
इसको चीन जानता है कि कितना इसका स्ट्रेटेजिक महत्व है, जैसे मालदीव का महत्व है हिंद
जी।
ये तिब्बत का देख लीजिए सर,
महासागर में, तो ऐसे इनका महत्व है। तो चीन ने कूटनीति के जरिए इसको एक तरह से अपने कब्जे में तो नहीं लिया, लेकिन कब्जाया है एक तरह के वहाँ की नीतियों को, और उनको हमारे खिलाफ इस्तेमाल कर सकता है चीन।
कब्जे में कब्जा ही है सर बिल्कुल। वो जगह माओवादी हो
जी।
तो चीन को भी एक हथियार मिल गया है नेपाल का। ये बड़े हमारे संकट की बात है। और जो हिंदू राष्ट्र कहलाता था नेपाल, आज भारत में वो सरकार है जो जो भारत को हिंदू राष्ट्र नहीं कह रही, लेकिन उनकी जो सोच, वैचारिक कमिटमेंट, वो राष्ट्र को हिंदू राष्ट्र बनाने जैसा ही है वो।
जी। मूल मूल एजेंडा मूल एजेंडे में शामिल है। जी।
ऐसी पार्टी पावर में है इस वक्त। इसके बावजूद नेपाल हमारे खिलाफ खड़ा हो रहा है इस राज्य में।
आँख दिखा रहा। जी जी।
तो इसलिए बहुत विचारणीय प्रश्न है, कहीं हम हमसे नेपाल को हैंडल करने में चूक तो नहीं हुई है, अनदेखी तो नहीं हो गई है।
जी।
हम नेपाल के रणनीतिक महत्व को नहीं समझ पाए क्या? ये प्रश्न हमें हमारे विदेश नीति निर्धारकों से पूछना चाहिए, उन्हें अपने आप से भी पूछना चाहिए कि हम सब कुछ होते देखते रहे और हमने कुछ नहीं किया। मैं आपको एक छोटा उदाहरण देता हूँ।
जी बिल्कुल।
मॉरिशस एक देश है, हिंद महासागर में बहुत प्रभावशाली देश है। वहाँ पैंसठ परसेंट भारतीय हैं, साठ से पैंसठ परसेंट के बीच में, और बावन परसेंट में हिंदू हैं।
जी। जी।
लेकिन हिंदुओं में शिवसागर रामगुलाम वहां पे पितामह थे, भीष्म पितामह, साठ तीस साल तक राज किया उन्होंने, चालीस साल तक। साठ में से साठ की साठ सीटें आती थी कई बार उनकी संसद में।
जी।
अचानक एक बार साठ की साठ सीटें हार गए। मैं मॉरिशस गया, मैंने मालूम किया क्यों ऐसा हुआ, तो पता लगा कि फ्रांस ने और मुस्लिम देशों ने, अरब कंट्रीज ने खूब मस्जिदों के निर्माण के नाम पे खूब पैसा डाला। वहां के मार्केट को कैप्चर करने के लिए चीनों, चीनी भी मार्केट में घुस गए। उन सबने मिलकर के और एक फोर्स खड़ी कर ली भारतीयों के खिलाफ।
जी।
और भारतीय डिवाइडेड हो गए, अनिरुद्ध जगन्नाथ और मॉरिशस शिवसागर राम गुलाम आमने सामने हो गए और ये यूनाइट हो गए पॉल बेरांजे के नेतृत्व में, और उन्होंने एक तरह से भारत को, भारतवंशियों को पछाड़ दिया।
जी।
लेकिन उस समय की बात बताता हूं, इंदिरा गांधी जिंदा थी।
जी।
रातों रात भारत के दूतावास ने, मेरी जानकारी में ही बात, अपने पॉलिटिकल एक्टिविज्म के जरिए, अपने कूटनीतिक एक्टिविज्म के जरिए हिंदुओं को एक किया, समझौता कराया और अनिरुद्ध जगन्नाथ को प्रधानमंत्री बनवाया। और जो दूसरे व्यक्ति थे जिन्होंने मॉरिशस सोशलिस्ट मूवमेंट खड़ा किया था, उनको उप प्रधानमंत्री बनाया, हरीश बुधू को। तो मैं उसको जानता हूं उस बात को कि भारत ने एक रात में पासा पलट दिया, वरना भारतवंशियों के हाथ से सत्ता जा रही थी।
जी।
तो ये नेपाल के मामले में हम बिल्कुल इंडिफरेंट क्यों रहे?
मिस हैंडलिंग मिस हैंडलिंग हुई है सर कहीं ना कहीं।
नहीं, इंडिफरेंट रहे कि सोचा ही नहीं कि कभी ऐसा हो जाएगा, आज जैसा आंख दिखा रहा है वो।
इंड ऐसा हो सकता है। सर नेपाल आप समझिए, गोरखा रेजिमेंट जो आती है फौज का एक बहुत अभिन्न अंग माना जाता है, वहां तो उसके अंदर तो नेपाल से आने वाले जो लोग हैं वो भारत की फौज का पार्ट बनते हैं,
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
वही शामिल होता है।
और उनकी देशभक्ति बेमिसाल मानी जाती है भारत के प्रति कमिटमेंट।
उनकी बेमिसाल मानी जाती है। जब ऐसे ऐसे टेरेंस के ऊपर जहां पर टैंक्स नहीं जाते, वहां पर गोरखा रेजिमेंट के लोग जाकर के भारत का झंडा फतेह करके आए। एक नहीं पचासों ऐसे उदाहरण है। उस जगह के ऊपर आज नेपाल और भारत के रिश्तों के अंदर खटास आती है तो बहुत सोचने वाली बात है। जैसा कि
संयोग भाई, मुझे लगता है जो कुछ लड़ाई ये व्यापारिक उसकी भी है, कहीं ना कहीं चाइना को लग रहा है उसका व्यापार घटता जा रहा है, जो कंपनियां हैं भारत आ सकती है, तो कहीं ना कहीं इस तरह का माहौल पैदा कर दिया जाए कि वो जो कंपनियां आने वाली है वो नहीं आए शायद।
देखिए नीरज जी, आज के वक्त के अंदर तो जो लड़ाई रह गई पूरे विश्व के अंदर, वो लड़ाई रह गई व्यापार की है। जो खाड़ी देशों के साथ यूएसए का रिलेशनशिप है, वो क्या है, वो व्यापार का रिलेशनशिप है। सिर्फ आज ईगो की लड़ाई अगर है तो सिर्फ हिंदुस्तान और पाकिस्तान के बीच की नजर आती है विश्व में, और दूसरी जगह कहीं नजर नहीं आती जहां व्यापार का अगर कंपोजिशन नहीं हो तो। आज कोविड नाइन्टीन के बाद में जिस तरीके से वेस्टर्न वर्ल्ड ने डिस्कार्ड करना शुरू किया, बेदखल करना शुरू किया चाइना को, और ये कहना शुरू किया कि हम आपको जिम्मेदार मानते हैं और आज के बाद में हम व्यापारिक रिलेशन आपके साथ खत्म कर देंगे, तो उसके बाद पूरे विश्व को ये लगता है कि इतनी बड़ी बल्क को अगर कोई सप्लाई की चेन को अगर कोई मेंटेन कर सकता है तो वो हिंदुस्तान जैसा देश ही कर सकता है, जिसके पास मैन पावर है, जिसके पास रिसोर्स है, जिसके पास में काबिलियत है, स्किल्स है, तो वो ही कर सकता है। तो उसको कहीं ना कहीं थ्रेट नजर आता है कि मेरे पास जो इतना अरबों खरबों रुपए का इन्वेस्टमेंट है, इतना बड़ा जो मेरे पास में व्यापार है, वो कहीं मेरे हाथ से खिसक करके भारत जो कि चाइना का बिल्कुल जिसे कहते हैं कट्टर दुश्मन है, अगर उसके हाथ में चला जाएगा तो वो निश्चित तौर पर चाइना के लिए बहुत नुकसानदायक साबित होगा। और इसके लिए मैं थोड़ा और डिटेल के अंदर बातचीत के लिए मैं अनिल वोरा साहब से भी जानना चाहूंगा कि सर आप इस पर भी थोड़ा प्रकाश डालिए हमारे दर्शकों को कि क्या ऐसे वैश्विक क्या रिलेशनशिप निकल करके आ सकते हैं बाहर।
जी। जी।
देखिए, चीन का बहुत बड़ा बाजार भारत में है और चाइनीज सामान भारतीय सामान के मुकाबले सस्ता और बाजार अटा पड़ा।
जी। जी।
पर ये जब से कोविड नाइन्टीन हुआ तब से लोग डिस्कार्ड करने लगे चीन को और चीन के सामान को।
जी।
चीन भारत जैसे व्यापार के बाजार को नहीं छोड़ना चाहता था, इसलिए भारत की तरफ आंख नहीं उठा रहा था।
जी।
लेकिन जब से कोविड नाइन्टीन हुआ और वुहान में हुआ, जहां पर अरबों डॉलर विदेशी कंपनियों के इन्वेस्ट किए हुए थे, पश्चिमी देशों के इन्वेस्ट किए हुए थे, भारत में, भारत ने भी ढोल पीछे पीटा इस बात का, हमारे यहाँ चीन का कंपनी आ सकती है, चीन से पैसा आ सकता है, चीन से पैसा आ सकता है।
जी।
तो चीन ने देखा कि अच्छा पैसा हमारे यहाँ से तेरे यहाँ जा रहा है, ले भाई भुगत। तो वो अमेरिका जैसा उसका दुश्मन है वो अलग विषय है, लेकिन ये जो दुश्मनी है वो इस बात की है, मैं समझता हूं कि भारत को वो अशांत क्षेत्र बनाना चाहता है। भारत अगर शांत क्षेत्र बना रहेगा, शांति रहेगी भारत में, तो विदेशी कंपनियां अपना इन्वेस्टमेंट ले लेकर के अगर भारत आ गई तो चीन के हाल बेहाल हो जाएंगे।
जी बिल्कुल,
बहुत ज़्यादा आबादी है वहां पर, मैन पावर बहुत ज़्यादा है, उनका काम छिन जाएगा, बेरोजगारी बढ़ जाएगी, इकोनॉमिक पावर चीन की खत्म हो जाएगी दुनिया में।
जी।
वो इस बात से भी डरा हुआ है और वो भारत को दबोचना, दबाना, डराना, कुछ भी समझ लें, एक प्रेशर टैक्टिक्स अपना रहा है। मुझे नहीं लगता कि चीन भारत से सीधे युद्ध करेगा, इसलिए नहीं लगता कि अगर चीन का भारत से सीधा युद्ध हो गया तो अमेरिका हमारे साथ खड़ा होगा और उस स्थिति में लाल चीन सागर में और दूसरी जगह पे अमेरिकी युद्धपोत आएंगे और फिर वो किसी तीसरे विश्व युद्ध की शुरुआत ना बन जाए, ये बात सब जानते हैं दुनिया में।
जी। जी।
चीन भारत से लड़े या अमेरिका से, एक ही बात है वो
जी, आज की तारीख में।
आज की तारीख में। इसलिए चीन युद्ध करेगा ऐसा मुझे नहीं लगता, लेकिन चीन भारत को उलझाए रखेगा,
डिस्टर्बेंस डिस्टर्बेंस
लेकिन फिर मुझे लगता है सर फिर भी भारत सरकार को इस विषय में बात करनी चाहिए, क्योंकि जिस तरह का तनाव बढ़ रहा है और तनाव का असर आम लोगों पर भी पड़ रहा है।
फंसाए रखेगा, डिस्टर्ब किए रखेगा।
हर जगह चर्चा इस बात की हो रही है कि आखिरकार क्या होने वाला है, क्या वापस ये जो है उन्नीस सौ बासठ दोहराए जाने वाला है। तो इसलिए भारत सरकार को कहीं ना कहीं जो कूटनीतिक जो है निर्णय लेना चाहिए।
वो भारत करेगा, सरकार करेगी, इसमें कोई दो राय नहीं। कोई भी सरकार होती करती है, क्या नेहरू ने नहीं किया होगा?
जी
नेहरू ने भी चाउ एन से बात तो की थी, पंचशील का सिद्धांत, अब दोस्ती में धोखा हो जाए इसका तो कोई कौन गारंटी देता, कोई बीमा तो होता नहीं दोस्ती का, ठीक है ना।
जी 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 बिल्कुल।
तो इसलिए दोस्ती में कोई धोखा कर दे कर दे,
मतलब चाइना से सारे काम जो है बिल्कुल सोच समझ के करना चाहिए भारत
हाँ,
इनका
सरकार को।
लेकिन लेकिन कोई सरकार ऐसे थोड़ी बैठी रहेगी, करेगी ये सरकार भी।
इतिहास ही।
ऐसा मैं मैं मानने को तैयार नहीं हूँ कि सरकार डिप्लोमेटिक कदम या कोई भी, भारत के तीन लोगों की जान गई है, इस बात को सरकार को पचा थोड़ी लेगी, जवाब देना होगा ना देश को भी तो।
बिल्कुल सही कहा
कैसे कैसे हमारे लोग मर गए। सन पिछहत्तर के बाद पहली बार कोई भारतीय मरा है चीन सीमा पर, भारतीय सैनिक मरा है, तो ये कैजुअलिटी मामूली नहीं है।
जी।
45 साल बाद भारत चीन सीमा पर हिंसक झड़प हुई है।
और एक कर्नल और दो जवान शहीद हुए हैं।
जी।
बिल्कुल सर, बहुत अब धन्यवाद, आपने अपनी बात रखी और बताया कि किस तरह से चीन और भारत के बीच संबंध लगातार बिगड़ते जा रहे हैं, लेकिन कहीं ना कहीं चीन भारत पर सीधा हमला नहीं करेगा क्योंकि उसके व्यापारिक स्वार्थ भी जुड़े हुए हैं और अमेरिका भारत के साथ खड़ा हुआ है। और जिस तरह से तीन लोगों की जान गई है, एक कर्नल दो जवान शहीद हुए हैं, उसके बाद भारत चुप्पी भी नहीं साधने वाला है। तो कहीं ना कहीं भारत सरकार इस मामले में जरूर कोई ठोस कदम उठाएगी। मुद्दा गरम में आज के लिए इतना ही। ताज़ा तरीन खबरों को देखते रहिए A1TV।